दिल वालों का शहर दिल्ली, यहाँ की हर गली का एक अंदाज है, अपना एक फ्लेवर है, अपना खास रंग है। देश की राजधानी होने के नाते दिल्ली में भारत के हर कोने से आए हुए लोग बसे हुए हैं। दिल्ली को भारतीय राजनीति का केंद्र भी कहा जाता है। दिल्ली शहर का विशाल प्रभावशाली इतिहास रहा है, जिसकी छटा हमें यहाँ मौजूद हिस्टोरिकल मोन्यूमेंट्स में देखने को मिलती है। दोस्तों, आज हम आपको लेकर चलेंगे दिल्ली शहर पर और बताएंगे दिल्ली शहर में घूमने के प्रमुख स्थान के बारे में। दोस्तों, दिल्ली के घूमने के लिए बेस्ट ऑप्शन मेट्रो रेल है, जो इजीली अवेलेबल है और सस्ता भी है। तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप अपनी दिल्ली की विजिट में घूमने के लिए मेट्रो का प्रयोग करें। और आगे बढ़ने से पहले हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Number 10, waste to wonder park. अब आप दिल्ली में दुनिया के सातों अजूबों का एक साथ दीदार कर सकते हैं। दरअसल waste to wonder park recently open park है, जहां आप 60 फीट का एफिल टावर, 20 फीट के ताजमहल सहित दुनिया के सातों अजूबों को एक साथ देख सकते हैं। इस पार्क की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यहां पर सब वेस्ट मटेरियल से बनाया गया है और इसका जो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है सराय काले खां है। Number 9, national war memorial. Recently open national war memorial India gate के पास बनाया गया है। यह स्मारक उन सैनिकों की श्रद्धांजलि देता है जिन्होंने सन 1962 के भारत चीन युद्ध में, 1947, 1965, 1971 के भारत पाक युद्ध, 1999 के कारगिल वार में अपने प्राणों का बलिदान दिया। इस ऐतिहासिक इमारत के चारों तरफ आर्टिफिशियल लाइट लगाई गई है, जो रात को देखने में बहुत ही सुंदर लगती हैं। इसका नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन केंद्रीय सचिवालय है। Number 8, Humayun tomb. Humayun tomb में हुमायूं का शरीर दो अलग अलग जगह दफनाया गया और हुमायूं टॉम के साथ साथ यहाँ कुछ अन्य मुगल शासकों की कब्रें भी हैं। इसके प्रवेश द्वार पर स्थित छोटा सा संग्रहालय भी है जो देखने लायक है। ये खान मार्केट और जवाहरलाल नेहरू मेट्रो स्टेशन के बिल्कुल पास में है। नंबर 7, Qutb minar. दिल्ली के ऐतिहासिक इमारतों में से कुतुब मीनार का निर्माण 1000 साल पहले हुआ था। 73 मीटर की ऊंची यह मीनार फिजा के लीनिंग टावर जैसे दिखती है। लाल बलुआ पत्थरों से निर्मित भारत की सबसे ऊंची मीनार है। यहाँ जाने के लिए कुतुब मीनार मेट्रो स्टेशन सबसे पास में पड़ेगा। Number 6, Connaught Place. Delhi का दिल कहा जाने वाला connought Palace, जिसे हर दिल्ली वाला प्यार से CP कहता है। यहाँ आप दोस्तों के साथ हैंग आउट कर सकते हैं। अच्छी और सस्ती शॉपिंग का भी आप लुत्फ़ उठा सकते हैं।
और यहाँ पर मौजूद पालिका बाज़ार से शॉपिंग करना मत भूलिएगा आप। इसका जो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन पड़ेगा राजीव चौक पड़ेगा। राजीव चौक से बिल्कुल पास में है, वहाँ से आप बिल्कुल जा सकते हैं। नंबर 5, Jama masjid और Chandni Chowk. पुरानी दिल्ली के दिल में स्थित Jama masjid सबसे बड़ा इस्लामी मस्जिद है। इस मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने 1650 में शुरू करवाया। बलुआ पत्थर और सफ़ेद संगमरमर से निर्मित देशी ही नहीं विदेशी सैलानी को भी अपनी तरफ आकर्षित करता है। यदि आप खाने के शौकीन हैं तो आप Jama masjid के लगे हुए Chandni Chowk और चौड़ी बाज़ार आपको पसंद आएंगे। स्ट्रीट फूड के लिए Chandni Chowk, चौड़ी बाज़ार ज़्यादा फेमस है। यहाँ बाज़ार और व्यापार भोजन मसालों का केंद्र है। यहाँ फूड लवर्स के लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं, अवेलेबल हैं। Chandni Chowk में स्थित पराठे की गली, नटराज की चाट बहुत फेमस है। वहीं नॉन वेज लवर्स के लिए Karim restaurant and AL Jawal restaurant में नॉन वेज ज़रूर ट्राई करना चाहिए। यहाँ आप Chandni Chowk और चौड़ी बाज़ार मेट्रो स्टेशन से आसानी से पहुँच सकते हैं। नंबर 4, Gurudwara bangal sahib. Delhi का गुरुद्वारा सिखों का बहुत प्रमुख धार्मिक स्थल है। यहाँ हज़ारों लोग दर्शन करने आते हैं। यहाँ पानी का तालाब है जिस पर रंग बिरंगी मछलियाँ देखने लायक है। यहाँ लंगर की सुविधा भी है। यहाँ रोज़ाना हज़ारों लोग भोजन करते हैं। यहाँ पर पटेल चौक मेट्रो स्टेशन से लगभग चलकर 15 से 20 मिनट तक पहुँचा जा सकता है। नंबर 3, Akshardham mandir. दुनिया के सबसे विशाल हिंदू मंदिर के तौर पर Akshardham mandir का नाम Guinness book of world record में भी दर्ज है। इसमें 10,000 साल पुरानी इंडियन कल्चर और आर्किटेक्चर को भी दर्शाया गया है। यहाँ पर म्यूजिकल फाउंटेन, मूवी शो और नाव की सवारी बहुत फेमस है। मंदिर परिसर के अंदर बैग, मोबाइल कुछ भी ले जाने की अनुमति नहीं है, लेकिन आपके पास सभी सामान स्टोर करने के लिए निःशुल्क सुविधा दी जाती है। यहाँ तक पहुँचने के लिए अक्षरधाम मेट्रो एक अच्छा विकल्प है। दोस्तों, यह मंदिर मंडे को बंद रहता है। Number 2, Red Fort. अगर आप पहली बार दिल्ली आ रहे हैं या फिर दिल्ली में रहने के बावजूद RedFort नहीं गए हैं तो यहाँ आप ज़रूर जाएं। इसके अंदर मौजूद दीवान आम, दीवान खास, रंग महल, खूबसूरत इमारतें हैं। लाल पत्थर से बनी इस किले का आप भी इतना महत्व है कि इसका अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि हर साल 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री लाल किले से देश को संबोधित करते हैं। दोस्तों, RedFort का nearest metro station Red Fort ही है। ये सोमवार को बंद रहता है। Number 1, India Gate. India Gate का निर्माण फर्स्ट वर्ल्ड वार और अफगान वार में मारे गए 90,000 भारतीय सैनिकों की याद में बनवाया गया था। इस इमारत पर उन सभी शहीद सैनिकों के नाम गुदे हुए हैं। 42 मीटर लंबा गेट 1931 में बनवाया गया था। गेट के नीचे आप एक लौह देख सकते हैं जो सैनिकों के सम्मान में लगातार जलती रहती है।
और रात के वक्त इंडिया गेट पर गिरती तिरंगे की रंग की लाइट इसे और भी खूबसूरत बना देती हैं। दोस्तों, इंडिया गेट पर पहुंचने के लिए जो निकटतम मेट्रो स्टेशन है वो केंद्रीय सचिवालय है। तो दोस्तों, ये थे दिल्ली में घूमने के 10 प्रमुख स्थान। इन जगहों के अलावा और भी कई दिल्ली में टूरिस्ट स्पॉट हैं जिनको आप अपने ट्रिप में इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे राजघाट, Lotus temple और सरोजनी नगर मार्केट और लोधी गार्डन, अग्रसेन की बावड़ी, कालकाजी मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर और जंतर मंतर। यहाँ पर भी आप घूम सकते हैं।